दोस्तों, high bp की जो समस्या है ये बड़ी तेजी से बढ़ रही है। ये अपने ही देश में नहीं, पूरी दुनिया की बहुत बड़ी समस्या होती जा रही है। और इसके लिए अगर देखा जाए तो हमारा रहन सहन, खान पान बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि अगर हमारा खान पान ठीक से नहीं होगा तो इस तरह की समस्या कोई बड़ी बात नहीं है। ऊपर से काम का तनाव और भागदौड़ वाली जिंदगी इस प्रॉब्लम को और भी ज्यादा बढ़ा देती है। आज हम जानेंगे हाई ब्लड प्रेशर क्या है, क्यों होती है ये और इसका इलाज हम घर पर कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, हाई ब्लड प्रेशर एक गंभीर बीमारी है, इसे हाइपरटेंशन भी कहते हैं, जिसकी वजह से coronary heart disease, heart failure, stroke और किडनी फेल्योर जैसी जानलेवा बीमारी हो सकती है। यह बीमारी किसी भी उम्र के व्यक्ति को अपनी चपेट में ले सकती है। जी हाँ, आपने न्यूज में सुने ही होंगे, कम एज के लोगों को भी हार्ट अटैक आ रहा है। हाई ब्लड प्रेशर से हमारी नसों में दबाव पड़ने लगता है, उनकी वॉल डैमेज हो जाती है और उनमें ब्लॉकेज हो जाती है। दरअसल किसी भी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर सिस्टोलिक और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर के रूप में जाना जाता है। सिस्टोलिक ऊपर की धमनियों में दबाव को दर्शाता है और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर नीचे वाली धमनियों में दबाव को दर्शाता है। एक हेल्दी व्यक्ति का सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर 90 और 120 मिलीमीटर के बीच में होता है और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर 60 से 80 मिलीमीटर के बीच में होता है। इससे अधिक ब्लड प्रेशर होने पर व्यक्ति हाइपरटेंशन का शिकार हो जाता है। मैं जो आपको उपाय बता रहा हूं, बिना खर्चे का इसका घर पर आप इलाज कर सकते हैं। क्या क्या करना है आइए जानते हैं। आपको यहाँ पर तीन उपाय बता रहा हूं, तीनों में से किसी दो या फिर किसी एक उपाय को ही आपको करना है। पहला उपाय क्या करना है, आधा चम्मच मेथी दाने को एक गिलास गुनगुने पानी में रात भर भिगोकर छोड़ देना है। सुबह आपको मेथी दाना छान कर अलग कर लेना है। मेथी वाले पानी के अंदर डालना है दो चुटकी दालचीनी पाउडर और दो चुटकी हल्दी पाउडर और इसमें एक चम्मच शहद मिलाना है। अगर आप डायबिटिक हैं तो शहद का इस्तेमाल इसमें मत कीजिएगा, बगैर शहद का आप लीजिएगा। इसे आपको सुबह सुबह खाली पेट पी लेना है और जो बचा हुआ मेथी दाना है भीगा हुआ, इसे भी आपको चबा चबा कर खा लेना है। ये पहला उपाय हो गया। इसका इस्तेमाल लगातार कम से कम तीस दिनों तक करना है। कम से कम तीस दिन तक करोगे तो इसके फायदे आपको मिलेंगे। दूसरा उपाय बताता हूँ जिसमें आपको सिर्फ गर्मी के मौसम में फॉलो करना है। इसमें आपको लौकी के जूस का इस्तेमाल करना है। एक कप लौकी के जूस में पांच से छह पुदीने के पत्ते, पांच से छह तुलसी के पत्ते और आधा मुट्ठी धनिया पत्ता, इन सभी को पीसकर इस जूस में मिलाकर आपको सुबह सुबह खाली पेट लेना है और इसका सेवन लगातार गर्मी के मौसम में सिर्फ करना है और वो भी एक महीने तक। high bp की समस्या कितनी भी पुरानी क्यों ना हो, चाहे आपकी दवाई चल रही हो, इस तरह जूस बनाकर पियेंगे तो बीपी की समस्या में आपको कभी भी दवाई खाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और बीपी आपका कंट्रोल हो जाएगा। इसके बाद अगला उपाय है जिसमें आपको अर्जुन की छाल का इस्तेमाल करना है। इसके बारे में आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदय में बताया गया है। अर्जुन की छाल का पाउडर आपको ले आना है। आपको डेढ़ कप पानी में एक चम्मच अर्जुन की छाल डालना है और पानी को तब तक पकाना है जब तक डेढ़ कप पानी एक कप ना रह जाए। इसे छान लेना है। उसमें आपको मिश्री या फिर गुड़ मिलाकर सुबह खाली पेट पी लेना है। दोस्तों, ये खून में बढ़ा ट्राइग्लिसराइड और कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है। कि नसों में ब्लॉकेज है तो नसों के ब्लॉकेज इससे खुल जाती है। नसों में ब्लॉकेज है तो अर्जुन की छाल का काढ़ा पीने से दोस्तों ब्लॉकेज भी आपके खुल जाएंगे। अर्जुन की छाल बहुत ही जबरदस्त आयुर्वेदिक औषधि है। इसका इस्तेमाल आप रोजाना कर सकते हैं। अर्जुन की छाल का इस्तेमाल आप किसी भी मौसम में कर सकते हैं। आपको इसका सेवन लगातार साठ दिनों तक करना होगा। तीस से पैंतीस दिनों में आपको इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा एक उपाय और है ताजा गौमूत्र यानी देशी गाय का मूत्र लेना है। एक चौथाई कप सुबह खाली पेट सेवन करना है। ध्यान रहे कि जिनका गौमूत्र आप ले रहे हो वो गाय गर्भवती ना हो, इस बात का ध्यान रख लीजिएगा। और रोजाना सुबह खाली पेट लेने से high blood pressure, low blood pressure ये दोनों में काम करेगा। जोड़ों में दर्द, दमा है, अस्थमा है, वात पित्त कफ के बहुत सारे रोग हैं, वो दूर हो जाते हैं। गौमूत्र का इस्तेमाल कर सको तो जरूर करना दोस्तों, बहुत फायदेमंद है। आपको यहाँ पर मैंने चार उपाय बता दिए, जिसमें आपको एक मेथी दाना करना है इस्तेमाल, दूसरा लौकी का जूस का इस्तेमाल करना है, तीसरा अर्जुन की छाल का काढ़ा बनाकर पीना है, चौथा गौमूत्र का इस्तेमाल करना है। आप इनमें से किसी एक उपाय को या फिर दो उपाय को कर सकते हो। चारों ही उपायों को करने की आवश्यकता नहीं है। एक या दो उपाय आप लगातार कर लेंगे एक महीने तक तो यकीन मानिए बीपी की समस्या आप भूल जाओगे, हाइपरटेंशन की समस्या आपकी जड़ से ठीक हो जाएगी, आपको दवाई खाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आशा करता हूँ ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, फायदेमंद लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। धन्यवाद।